नमस्कार मित्रों, Hindikunj डॉट कॉम में आपका स्वागत है। आज हम बात करने चल रहे हैं सूर के पद की। सूर के पद सूरदास जी द्वारा लिखे गए पद हैं। सूरदास जी भक्ति काल की सगुण धारा की कृष्ण काव्यधारा के महत्वपूर्ण कवि हैं। कृष्ण भक्त कवियों में उनका नाम सर्वोपरि है। कवि ने श्री कृष्ण का वात्सल्य वर्णन जो किया है वह संसार भर में अद्वितीय है। श्री कृष्ण भक्ति में लीन सूरदास जी ने श्री कृष्ण की बाल लीलाओं का जो वर्णन किया है वह अनुपम है। बाल लीला से संबंधित रचनाओं को पढ़ते ही एक ऐसे नटखट बालक का चित्र हमारे सामने आता है जो एक नेत्रहीन व्यक्ति ने किया, यानी कि सूरदास जी सूर थे, नेत्रहीन थे, लेकिन उन्होंने एक ऐसा वर्णन बालक का किया है कि आज भी पाठक चमत्कृत हो जाता है और आज भी पढ़ के प्रभावित होता है। तो यदि हम सूरदास जी के पदों का वर्णन करें या उसका पाठ करें तो यह कुछ इस तरह है। जफुदा हरि पालने झुलावे, हल रावे दुलरावे मलरावे, जोई सोई कछ गावे। मेरे लाल को आओ निंदरिया, काहे न आने सुआवे। तू काहे नहीं बेगई आवे, तो को कान बुलावे। कबहू पलक हरि मूंद लेत हैं, कबहू अधर फरकावे। सोवत जानी मौन है के रही, कर कर सयन बतावे। यह अंतर अकुलाए उठे हरि, जसमती मधुरे गावे। जो सुख सुर अमर मुनि दुर्लभ, सो नंद भामनी पावे। तो यहाँ पे कवि सूरदास जी कहते हैं कि यशोदा मैया भगवान श्री कृष्ण को पालने में झुला झुला कर सुला रही हैं। वह पालने को, को हिलाती हैं, कृष्ण को दुलारती हैं और प्यार से पुचकारती हैं। वह अपने मधुर स्वर में, में कुछ गाती हैं। वह कृष्ण को उलाहना देते हुए कहते हैं कि तू तुम्हें कान्हा बुला रहे हैं तो जल्दी आकर मेरे लाल को सुला क्यों नहीं, नहीं देती। कृष्ण कभी अपने पलकें बंद कर लेते हैं कि जैसे उन्हें नींद आ रही हो, और कभी उनके ओंठ फड़कने लगते हैं। यशोदा को लगता है कि जैसे श्री कृष्ण सो गए हैं और चुप हो जाती हैं एवं इशारों से बात करती हैं कि कहीं कृष्ण जाग न जाएं। और यशोदा माँ का गाना बंद होते ही कृष्ण अकुलाने लगते हैं और इनको अकुलाते देख यशोदा फिर से लोरी गाना शुरू कर देती है। तो उनके गीत की मिठास से बालक कृष्ण की अकुलाहट दूर हो जाती है। सूरदास जी कहते हैं कि जो सुख देवताओं एवं मुनियों को भी दुर्लभ है वह नंद की पत्नी यशोदा आसानी से पा रही है। यशोदा बड़ी भाग्यशाली है क्योंकि उन्हें कृष्ण का सानिध्य प्राप्त है। तो कीजत जात माखन खात, अरुण लोचन भौं टेढ़ी बार बार जमहात। कभू रुंझुन चलत घुटनु धूर धूर धूसर गात, कभू झुक के अलग खींचत नैन जल भर जात। कभू तुतरे बोल बोलत कभू बोलत तात, सूर हर की नखरी शोभा निमिष तजत न मात।
सूरदास जी कहते हैं कि माता यशोदा भगवान श्री कृष्ण को माखन खिला रही है। वह मचलते हुए माखन खा रहे हैं। नींद के कारण उनकी आंखें लाल और भौवें टेढ़ी हो गई हैं। वे बार बार जबाहें ले रहे हैं। कभी कभी वह घुटनों के बल चलते हैं और उनके पैरों की पैंजनी की घुंघरू झन झन करते हुए बजने लगते हैं। पूरा शरीर धूल से सना हुआ लगता है। कभी झुककर माता यशोदा के बाल खींचते हैं, कभी उनकी आंखों में आंसू आने लगते हैं और वे कभी अपनी तोतली आवाज़ में कुछ बोलने लगते हैं तो कभी तात कहते हैं, यानी कि नंद बाबा को बुलाते हैं। सूरदास जी कहते हैं कि कृष्ण के हाव भाव से मुग्ध होकर यशोदा एक पल के लिए भी उन्हें अपने से अलग नहीं होने देती। मैया मेरी चंद्र खिलौने लई हूँ, धौरी को पै पान न करियो, बेनी सिर न गुथइयो, मोतिन माल की न धरियो उर पर, जुंगली करना लई हूँ, जइहो लोट अब ही धरती पर, तेरी गोद न आई हो। लाल कहीं हो नंद बाबा को, तेरो सुत न कहीं हो, कान लाए कछु कहत जफोदा, दाऊ ही नहीं सुनही हो। चंदा हो तेरे अति सुंदर तो ही, नवल दुल्हिया बेही हो, तेरी सौ मेरी सुन मैया अब ही ब्याहन जई हो। सूरदास सब सखा बाराती नूतन मंगल गई हों। तो यहाँ पे कब, कभी कहते हैं कि बालक श्री कृष्ण माता यशोदा से जिद कर रहे हैं क्योंकि उन्हें खिलौने के रूप में चंद्रमा ही चाहिए। अपनी जिद को पूरी करने के लिए माँ यशोदा को धमकियाँ दे रहे हैं कि वह कहते हैं ये तुम मुझे चंद्र खिलौना नहीं दोगी तो मैं सफ़ेद गाय का दूध नहीं पीऊँगा और अपने बालों की चोटी भी नहीं गुथवाऊंगा, मोतियों की माला नहीं पहनूंगा और गले में झंगोला भी नहीं डालने दूंगा। मैं अभी ज़मीन पर लौट जाऊंगा और तुम्हारी गोदी में नहीं आऊँगा और मैं अपने पिता नंद बाबा का बेटा कहलाऊंगा और तेरा बेटा भी नहीं कहलाऊंगा। यशोदा माँ बालक कृष्ण के कान में कुछ कहती हैं कि वह चंद्रमा से भी अधिक सुंदर नई नवेली दुल्हन उनके साथ उनका विवाह करवा देंगी। यह सुनकर कृष्ण कहते हैं कि माँ तेरी सौगंध, मैं अभी ब्याह करने जाता हूँ। सूरदास जी कहते हैं कि यह कि सारे सखा बराती होंगे और नए नए मंगल गीत गाएंगे। तो यदि हम तीनों पदों का केंद्रीय भाव लें तो ये कुछ इस तरह आएगा कि पहले पद में माँ यशोदा बालक कृष्ण को मीठी लोरी गा गाकर पालने में झुलाकर सुलाना चाहती हैं कि कृष्ण को नींद नहीं आ रही है। अतः माँ यशोदा नींद को उलाहना देती हुई कहती हैं कि वह जल्दी आकर उनके लाल को सुला दे। दूसरे पद में कृष्ण के मचलते हुए मक्खन खाने का बड़ा ही स्वाभाविक वर्णन किया गया है। कृष्ण की बाल लीलाओं से मुग्ध माँ यशोदा एक पल के लिए भी कृष्ण को स्वयं से अलग नहीं करना चाहती। तीसरे पद में बाल सुलभ उत्सुकता से श्री कृष्ण चंद्रमा का खिलौना बनाकर उसके साथ खेलने का हठ करते हैं, परंतु माँ यशोदा की यह कहने पर कि उनका विवाह चंद्रमा से भी अधिक सुंदर दुल्हन के साथ होगा तो वह चंद्रमा के लिए हठ छोड़कर तुरंत विवाह करने के लिए तैयार हो जाते हैं। तो इन तीनों पदों पदों में कवि ने श्री कृष्ण के बालोचित कार्यकलापों और उन पर रिझने वाली माँ के संबंधों का बड़ा ही मनोहारी वर्णन किया है। तो अगर हम देख पाते हैं कि सूरदास जी भक्त कवि माने जाते हैं, उनके आराध्य देव श्री कृष्ण हैं। उन्होंने भगवान श्री कृष्ण की बाल लीलाओं का वर्णन बड़ा ही अनूठे ढंग से किया है। श्री कृष्ण का अपने माता पिता के प्रति प्रेम और अपने बाल सखाओं के प्रति प्रेम के साथ साथ गोपियों के प्रति प्रेम का फजीव वर्णन किया गया है। वे तत्कालीन वैष्णव कवियों में महत्वपूर्ण कवि माने जाते हैं। सूरदास जी ने श्री कृष्ण का बाल हट, माखन चोरी, बाल सुलभ चपलता एवं नटखटपन का ऐसा अनोखा वर्णन किया है कि जिसे पढ़ते ही बनता है। सूरदास के लिए श्री कृष्ण ही सब कुछ थे। सगुण भक्ति का सुंदर वर्णन हृदय के कपाट खोलने वाला है और पाठक उनको पढ़ के आज भी भाव विभोर हो जाता है। धन्यवाद।